नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो आज हम आपको आपके गर में मौजूद कुछ ऐसी वस्तुवों का उपाय बताएंगे जिनने करने से आप जो भी आप अपने मन में चाहते हैं वे सभी चीजें आपको प्राप्त हो जाएंगे दोस्तो हमारे घर में बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो कि कई गरहों का प्रति निदित्व करती हैं जिनका प्रयोग करने से सभी ग्रह आपकी कुंडली में जो मौजूद हैं, वे मजबूत हो जाते हैं, और जब भी वे ग्रह आपकी कुंडली में जो होते हैं, वे मजबूत हो जाते हैं, तो आपकी जिन्दगी में जो भी आप चाहते हैं, वे आप प्राप्त कर पाते हैं। इसके अलावा इसका तंत्र मंत्र वे जोती सास्त्र में भी बहुत उप्योग किये जाता है इसकी महतोता का वर्णन करेंगे तो ये वीडियो छोटी पढ़ जाएगी इसलिए आज हम आपको केवल इसके कुछ खास उपायों के बारे में बताएंगे दोस्तों अगर आप भी ऐसी और जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप अभी हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक करके शेर अवश्य करें और कमेंट में लिखें जय बजरंग बली क्योंकि दोस्तों हम ऐसी वीडियो हरोज लाते रहते हैं ताकि आप अपने जीवन में खुशाली ला सकें और जी सकें एक खुशी बरा जीवन दोस्तों, अगर आपको लगता है कि आप या आपके घर पर किसी का उपरी साया है, किया कराया है, या किसी ने कोई टोना टोटा कर दिया है, या फिर अगर साधारन भासा में कहें कि आपको लगता है कि आपके घर में कोई negative energy है, आपके घर में आपको परवेश करते ही ऐसा महसूस होता है, घर खाली-खाली महसूस होता है, घर में बिना चाही कलेश हो जाते हैं, या पर आई दिन लड़ाई जगड़े चले ही रहते है तो आप समझ लीजिए कि आपके घर में कोई negative energy है, या फिर कोई उपरी साया, या किसी का किया कराया है, इसके लिए आप क्या करें, कि आप अपने घर के मुखे जो आपका बरामदा होता है, यानि की चौक होता है, जैसे लौवी भी कहते हैं, वहाँ पर बीचो बीच आप एक स्टील की कटोरी में, या फिर पीतल की कटोरी में, या पीतल के किसी भी बरतन में, चार काली मिर्च के दाने आप वहाँ पर रख दीजी, जब भी आपके घर में कोई भी व्यक्ति, आपके घर का व्यक्ति हो, या फिर आपके घर से बाहर का व्यक्ति हो, जब भी आपक घर में प्रवेश करेगा तो उसकी सभी negative energy वे काली मिर्च अपने अंदर अशोशित कर लेगी और अगले दिन आप इन दानों को उठा करके अपने घर से बाहर किसी भी जल में प्रवाइद कर दे या फिर किसी भी बड़े पेड़ के नीचे आप से रखाएं और यह उपाय त चंद्रमा का कारक माना जाता है और चंद्र का सीधा संबंद आपके मन से होता है जिसकी कुंडली में चंद्रमा मजबूत है उसका मन मजबूत होता है और जिस किसी व्यक्ती का भी मन मजबूत होता है उसके वश में होता है उसे सफलता प्राप्त करने से कोई भी ने रोक बहुत अगर शुक्र की बात करें, तो यह आपके भोग विलाज से संबन्द रखता है, यानि कि आपकी जिंदगी में ऐस्षोर आराम की वस्तुमों से, इसका सीज़ा संबन्द होता है, जब आपकी कुंडली में चंड मांजबूत होता है, तो आपकी जिंदगी में ऐस्षो आराम और पैसे में अगर आप खेलना चाहते हैं, तो आप क्या करें, कि जब भी आप प्रती दिन अपने घर से किसी कारे के लिए निकलें, या फिर घर से बाहर निकलें, उससे पहले, अपने घर छोड़ने से पहले, आप दो काली मिर्च के दाने अपने मूँ में चबा लें चबाने से पहले दोस्तों, उससे अपने सीधे हाथ में रख करके, ओम शहर शुक्राए नमा, इस मंतर का एक बार जाप करके, इसे अपने मूँ में डाल लें, और चबाते हुए अपने घर से निकल जाएं, यदि इस तरियां इस कुपाय को कर रही हैं, और उनने कहीं घर स जिन्दगी में आत्म निर्बर हो जाएंगे, हर प्रकार के बहुत एक सुख आपको प्राप्त होने लगेंगे, तो दोस्तों, आज की वीडियो में किवले इतना ही कल, फिर आप से मुलाकात होगी, एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दे में जादा बॉक्स में लिखना ना बोले, जाए बजरंग बली